भक्तों का जो वो भगवान है एक्टर अमिताभ बच्चन, उसको कोरोना हो गया है और उसके गे बेटे अभिषेक बच्चन को भी कोरोना हो गया है। vikas dubey डायपर बना के यूज़ करा, पहले उसे बेवकूफ़ बनवा लिया, उसे मरवा लिया, कुटवा लिया, जब हुकूमत का काम निकल गया तो उसको encounter करके मार दिया, फर्जी encounter करके मार दिया। दुनिया के इतिहास में पहली बार ऐसा encounter हुआ जिसमें भागने वाले के सीने पे गोली लगी। किस तरह भाग रहा था? रिवर्स मोड में भाग रहा था क्या? इशरत जहां, आपको याद होगा, बहुत चर्चित encounter था, फर्जी encounter था, एक मासूम लड़की को कॉलेज में घुस के मारा था और उसी वजह से तड़ीपार हो गया था। दीपक चौरसिया कैसे कह रहा है कि शाहीन बाग पे बैठे थे तो क्या हरामखोर शाही, पहले पढ़कर आया करो जाहिलो, ये सारे जिहादी बम हैं जो मीडिया पे बैठे, ये मीडिया जिहादी बम है। ये दीपक चौरसिया इतना मक्कार है, शाहीन बाग पे आया था और कह रहा था कि शाहीन बाग की औरतों ने मुझे मारा। जिस जमाने में ये आया था उस जमाने में शाहीन बाग में पचास हजार औरतें बैठी हुई थी, पचास हजार पब्लिक थी। अगर एक एक भी थप्पड़ मारती ना, इसका स्टिकर बन के जमीन पे चिपक जाता, कीमा कोफ्ता भी ना मिलता। जिस तरह आप हालात देख ही रहे हैं, vikas dubey का चैप्टर क्लोज, बाबरी मस्जिद का चैप्टर क्लोज, इवन अब तो कोरोना भी पुराना हो गया, लोग यकीन करने को तैयार नहीं, यकीन करने को तैयार नहीं है, पालन नहीं कर रहे हैं। तो चाइना से दिमाग हटाना है, नेपाल से दिमाग हटाना है, तो उसके लिए एक नया जो है वो आ गया है, जिन सामने आ गया है, बिल्कुल लेटेस्ट news चला रखी है कि इस भक्तों का जो वो भगवान है एक्टर अमिताभ बच्चन, उसको कोरोना हो गया है और उसके गे बेटे अभिषेक बच्चन को भी कोरोना हो गया है। ये सारा का सारा एक ड्रामा है, पूरी कहानी में गोल है, झोल है, गोलमाल है, सब गोलमाल है। आप ही सवाल करो, ये तो अपने घरों में रहते हैं, सोशल डिस्टेंस, सोशल बॉयकॉट करके रहते हैं और अब से नहीं रहते, ये जो जब से ही रहते हैं, जब से ये एक्टर बनते हैं। तो कोरोना इसके घर में कैसे चला गया, इसको कोरोना कैसे हो गया, सवाल बनता है। ये सारा का सारा मुद्दा भटकाने की तैयारी है। और आपको पता होगा अमिताभ बच्चन तो वैसे ही आरएसएस का आदमी है, आपको पता होगा अंबानी की गोद में पलता बढ़ता है, अंबानी की गोद में खेलता है, संघ का आदमी है। ये तो हमेशा उसका होता है जिसका, जिसकी पावर होती है अमिताभ बच्चन उसकी गोद में जाकर बैठ जाता है। कभी मुलायम सिंह की गोद में बैठा रहता था, अब मुलायम सिंह संघ की गोद में आकर बैठ गया, बीजेपी की गोद में आकर बैठ गया है। तो कैसे हो गया इसको कोरोना? कोरोना इसको नहीं हुआ, ये आपको कोरोना करवाया गया, आपको बेवकूफ़ बनाया गया, आपको जाल में उलझाया गया ताकि आप अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन, ओ ला, अमिताभ बच्चन को कोरोना हो गया, भक्तों के भगवान को कोरोना हो गया, भक्तों के भगवान को ही तो हो गया। भक्त, भक्त कैसे होते हैं आपको पता है? भक्त कैसे होते हैं? बेबी डायपर देखा है, हगीज डायपर, ये डायपर जो होता है, इस वक्त भारत में जितने भी भक्त हैं, गोबर भक्त जो हैं, वो just like a baby diaper, और डायपर बना के किसको अभी यूज करा? भक्तों देखा तो होगा तुमने, यूपी में किसको यूज करा? vikas dubey डायपर बना के यूज करा, पहले उसे बेवकूफ बनवा लिया, उसे मरवा लिया, कुटवा लिया, जब हुकूमत का काम निकल गया तो उसको encounter करके मार दिया, फर्जी encounter करके मार दिया, क्योंकि आप उस encounter पे भी सवाल खड़े हो रहे हैं। जब मीडिया उसके पीछे जा रहा था तो मीडिया को रोका और 10 मिनट के अंदर अंदर उसका encounter कर दिया। और कितनी मजे की बात है कि वो कैसा ही मैन बैठा था अंदर, police वाले और vikas dubey जो थे, कि गाड़ी चेंज हो गई, 15 मिनट में गाड़ी चेंज हो गई, गाड़ी पलट गई, वो मर गया और वो भाग रहा था। और भारत का नहीं दुनिया के इतिहास में पहली बार ऐसा encounter हुआ जिसमें भागने वाले के सीने पे गोली लगी। किस तरह भाग रहा था? रिवर्स मोड में भाग रहा था क्या? तो ये सारे ड्रामे आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए, आपका दिमाग डाइवर्ट करने के लिए। अब ये परेशान थे कि भाई हमारा जो जितना ये फेक encounter पकड़ा जा रहा है, और अभी तक बीजेपी की सरकार में 5000 encounter हुए, 5000 के 5000 फेक हुए हैं। चाहे वो amit shah हो, टकलू, इसने वहां पर गुजरात में encounter करा था। इशरत जहां आपको याद होगा, बहुत चर्चित encounter था, फर्जी encounter था, एक मासूम लड़की को कॉलेज में घुस के मारा था और उसी वजह से ये तड़ीपार हो गया था। चाहे वो हैदराबाद का encounter हो, 5 लोगों को सुबह सुबह police जाकर मारी आई थी। वैसे तो हल्ला काट रखा था कि पता नहीं क्या होगा कैसे होगा, मतलब फौरन मार दिया था। तो ये encounter नहीं होता, ये डायरेक्ट कत्ल होता है। और ये कत्ल कब होता है? जब police वालों को डर हो, जब सेंट्रल गवर्नमेंट को डर हो, जब स्टेट गवर्नमेंट को डर हो कि हमारे राज खुल जाएंगे, तो ये मर्डर करवा देते हैं और encounter के पूरे भारत में स्प्रेड कर देते हैं, आपको बेवकूफ बनाते हैं, क्योंकि इनका जो IT cell बैठा हुआ है वो उल्टी सीधे न्यूज़ें हाँकता है। तो अब vikas dubey पे सवाल उठने लग गए थे कि भाई जो बंदा खुद एनकाउंट, जो बंदा खुद सरेंडर कर रहा है, मंदिर में छुपा बैठा है, महाकाल मंदिर में छुपा बैठा है उज्जैन के, और कह रहा है हाँ हाँ मैं vikas dubey हूँ और सरेंडर कर रहा हूँ। जो बंदा सरेंडर कर रहा है, क्या हमें इतना पागल समझ रखा है तुमने कि बंदा सरेंडर कर रहा है फिर गाड़ी में बै-, बैठ के भागेगा? तो वहां क्यों नहीं भागा, फिर उसने सरेंडर ही क्यों करा? और भाग रहा था तो उल्टा कैसे भाग रहा था वो? गोली उसके पीछे क्यों नहीं लगी, कमर पे क्यों नहीं लगी, फ्रंट पे क्यों लगी? और जब वो भाग रहा था तो फिर गाड़ी में ही कैसे बैठा हुआ था वो? भाइयों ये वही vikas dubey है जब सन 2002 में सेंटर में बीजेपी की सरकार थी और यूपी के मुख्यमंत्री राजनाथ साहब थे, तो इस बीजेपी के आदमी ने थाने में घुस के, इसी विकास दु-, गुप्ता, इसी vikas dubey ने थाने में घुसकर बीजेपी के ही दूसरे नेता को गोली मारी थी। और कमाल की बात देखिए, उस वक्त टोटल थाने वालों की जो बंदूकें थी वो सेल्फ में जंग लग गए थे, क्योंकि इन्होंने बदले में vikas dubey पे गोली नहीं चलाई थी, उसे पकड़ने की कोशिश नहीं करी थी। तो जो थाने में घुस के मार सकता हो तो उसकी पावर का आप अंदाजा लगाइए कि उसकी कितनी पावर रही होगी, उसकी कहां कहां घुसपैठ रही होगी। यानी थाने में तो तुमसे उसे पकड़ा नहीं गया, थाने में घुस के उसने मारा police स्टेशन, वहां तो तुमने इसको कार्रवाई नहीं करी, और जब उसने सरेंडर कर दिया तो तुमने उसको मार के कह दिया कि नहीं वो भाग रहा था।
इसलिए तुमने उसका कत्ल कर दिया। अब पूरे भारत में क्या पूरी दुनिया में तुम्हारी भद पिट रही है, पूरी दुनिया मजाक उड़ा रही है कि बंदा सरेंडर कर रहा है फिर भी मार रहे हैं। सवाल बनता है क्योंकि तुम्हारे राज हैं, बीजेपी के राज उसके पास थे, संघ के राज उसके पास थे, सारे काले चिट्ठे उसके पास थे, vikas dubey के पास। और यही वो vikas dubey था जो भारत का पुत्र था, भारत का विकास पुत्र था। पांच बेटियां पैदा करने के बाद इतनी मुश्किल से पैदा करा था और अपने ही बेटे की इन्होंने जान ले ली, अपने ही पूत की इन्होंने जान ले ली। अब मुद्दा बहुत ज्यादा गर्म है, इसकी तरफ से दिमाग कैसे हटाएं? मंदिर भी नहीं रहा, बाबरी मस्जिद भी नहीं रही जो उस पर उठा के लेकर आ जाएं, करें क्या, किस तरह करें? तो अब इन्होंने अमिताभ को कहा कि भैया तू ही जाके एडमिट हो जा और कह दे तुझे कोरोना पॉजिटिव है। अब पूरा मीडिया दिखाएगा क्योंकि तो भक्तों का भगवान है, इसके तो मंदिर भी बने हुए हैं अमिताभ बच्चन के। वो अलग बात है कि चरित्रहीन है, पक्का अय्याश है, लेकिन भक्तों का भगवान है क्योंकि भक्त भक्त जो होते हैं वो तो डायपर की तरह होते हैं, अकल तो होती नहीं, गोबर की तरह होते हैं, किसी को ही पूछना शुरू कर देते हैं। गोबर गोबर में फर्क है, ये गाय के गोबर को पूछते हैं और डायपर मैं इसलिए कह रही हूँ कि डायपर में किसका गोबर आता है, किसका मूत्र आता है, वो बच्चे का आता है। तो ये बिल्कुल ऐसा ही है कि इनको बिल्कुल ऐसे ही डायपर की तरह यूज करा जा रहा है ताकि जब भी ये भर जाए तो इनका जैसे माए डायपर चेंज नहीं कर देती, चल दिन में चार डायपर चेंज करते हैं, ऐसे ही आर एस एस जो है इनको भक्तों को यूज कर रही है और चेंज कर रही है। और बहुत बड़ा मैं फैक्ट आपको बताने वाली हूं कि आरएसएस नाम है ब्राह्मणों की तंजीम का, और ब्राह्मण भारत में कितने हैं? मात्र तीन परसेंट। और भक्त कितने हैं? पैंतालीस से लेकर साठ लाख तक। तो कहां से आए? ये सारे के सारे खरीदे हुए भक्त हैं। अभी फेसबुक में भी ये जो भगवा आतंकवादी ग्रुप है, जियो अंबानी जो है, इसने इससे नोट करें, इस वक्त सबसे ज्यादा ये जो गोबर भक्त हैं, ये जो बेबी डायपर्स हैं, ये फेसबुक पे भी बहुत ज्यादा आने लगे हैं, बहुत ज्यादा गालियां देते हैं, बहुत ज्यादा हरामीपन करते हैं। तो इस तरफ से दिमाग हटाने के लिए इन्होंने अमिताभ को तैयार करा कि भाई तू जल्दी से जाके एडमिट हो जा, रिपोर्ट तो हम सारी फर्जी बनाते हैं, रिपोर्ट कौन सी पॉजिटिव आती है, कौन सी सही आती है? भारत में कोई चीज सही होती है? प्रेगनेंसी में मर रही है औरत तो पॉजिटिव है, हाथ टूट के मर रही है तो पॉजिटिव है, छत से गिर के बच्चा मर रहा है तो पॉजिटिव है। दिल्ली का हाल बता रही हूँ मैं, मैं, मैं जानती हूँ इन रिपोर्ट्स को। एक्सीडेंट होके मर रहा है तो पॉजिटिव है, तुम तो हर एक को पॉजिटिव कर रहे हो। और कमाल की बात यह है, जिस कोरोना वायरस का कोई वैक्सीनेशन ईजाद नहीं हुआ, उसी कोरोना वायरस का पेशेंट अगर आरएसएस का होता है, बीजेपी का होता है तो वो चंगा मंगा होकर आ जाता है, लेकिन अगर वो मुसलमान होता है या दलित होता है तो उसको मार दिया जाता है। क्यों? कोरोना वायरस से तुम्हारी रिश्तेदारी है क्या? तुम्हारा कॉपीराइट है क्या कि वो तुम्हें तुम्हें छोड़ के चला जाता है और हमारे पीछे पड़ जाता है? और हमें वैसे ही चिपट जाता है, चाहे, चाहे हमें कोरोना हो या ना हो, हमें कोरोना हो जाता है। तो ये सारे ड्रामे बंद करो। और आपको मालूम है अमिताभ बच्चन कौन है? ये अमिताभ बच्चन वो ये पंद्रह अगस्त में इसने एक दफा जन गण मन पढ़ा था, उसके इसने पूरे चार करोड़ लिए थे। कितना बड़ा देशभक्त है कि जन गण पढ़ने के इसने चार करोड़ लिए थे। और वही जनगण जब आमिर खान ने पढ़ा था तो आमिर खान ने एक पैसा नहीं लिया था। हालांकि मैं आमिर खान को सपोर्ट नहीं कर रही, मैं आमिर खान को भी कहती हूँ कि वो संघ की गोद में बैठा हुआ है। आमिर खान, शाहरुख खान, सलमान खान, सैफ अली खान, सब के सब संघ की गोद में बैठे हैं, लेकिन उसकी देशभक्ति देखो। और ये भक्तों के भगवान अमिताभ बच्चन, महानायक जिसको कहते हैं, कोई महानायक नहीं है, पक्का वाला खलनायक है ये। क्या करा इसने? ये वही अमिताभ बच्चन है, आपको याद होगा सन 2013 में क्या ट्वीट कर रहा था, भाइयों साइकिलें निकाल लो, पेट्रोल महंगा हो गया, अब हमें साइकिलों पे चलना पड़ेगा और अपनी गाड़ियों पे पेट्रोल छिड़क के आग लगा दो। आप कहाँ मर गया था, कौन सी गुफा में पड़ा हुआ था आप? जब पेट्रोल जो है 80 से ऊपर जा चुका, डीजल उससे भी ऊपर जा चुका। तो ये सारे के सारे भगवा आतंकवादी के एम्बेसडर होते हैं। ये चाहे वो मीडिया वाले हों, इस वक्त स्ट्रीम मीडिया वाले हों, चाहे जितने भी सेलिब्रिटी हों, एक आध ही सेलिब्रिटी होगा जो आपके हक में बात करता हो। अव्वल बात तो अभी तक कोई सेलिब्रिटी ऐसा आया ही नहीं जिसने पब्लिक की बात करी हो, जिसने भारत की बात करी, जिसने भारत की आवाम का दर्द जगाया हो। कौन है, एक का नाम बता दी, कोई सेलिब्रिटी ऐसा आया अभी तक? नहीं आया ना। तो इस वक्त स्ट्रीम मीडिया जो है पूरा भगवा आतंकवादी चैनल बन चुके हैं। ये सिर्फ यूट्यूब से हैं जो आपको सही दिखाते हैं, सही update देते हैं। नहीं तो अगर हम भगवा आतंकवादी चैनलों पे बेस रहे तो हम तो बर्बाद हो जाने हैं। अभी आपने जैसे देखा, जिस वक्त vikas dubey ने police वालों का encounter करा था तो इसी स्ट्रीम मीडिया ने किसी ने नहीं, नहीं दिखाया था। क्यों नहीं दिखाया था? क्योंकि वहां 10 पुलिसकर्मी शहीद हुए थे, तो वो इतने वैल्यूएबल नहीं थे। शहीद करने वाला कौन था? कौन था भगवा आतंकवादी? vikas dubey. इसलिए किसी ने नहीं, नहीं दिखाया था। और जब vikas dubey का encounter हो जाता है या जब वो सरेंडर कर रहा होता है उज्जैन में, जहां पर इन्हीं की हुकूमत है, मध्य प्रदेश में, तो ये मीडिया कैसे दिखा रहा था कि मानो देश के जो हमारे महात्मा गांधी हैं वो दुश्मनों के आगे सरेंडर कर रहे हों। इस तरह उसको हीरो बना के प्रमोट करा था। और फिर जब उसका encounter हुआ तो किस तरह होड़ मच गई। वो नागनी तिवारी कैसे कह रही है कि मौलाना साद का encounter कब होगा, ये नागनी तिवारी। तो ये हाल है इनका। वो, वो मनहूस महाराज उनका चैनल है, दीपक चौरसिया कैसे कह रहा है कि शाहीन बाग पे बैठे थे तो क्या हरामखोर शाही, पहले पढ़कर आया करो जाहिलो, ये सारे जिहादी बम हैं जो मीडिया पे बैठे, ये मीडिया जिहादी बम है। हरामखोर अगर तू देखे जितने भी प्रोटेस्ट चल रहे थे, दीपक चौरसिया वहां सारे कॉन्स्टिट्यूशन रखे हुए थे, सब कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे थे, भीमराव अंबेडकर की बात कर रहे थे। ये दीपक चौरसिया इतना मक्कार है, शाहीन बाग पे आया था और कह रहा था कि शाहीन बाग की औरतों ने मुझे मारा। जिस जमाने में ये आया था उस जमाने में शाहीन बाग में पचास हजार औरतें बैठी हुई थी, पचास हजार पब्लिक थी। अगर एक एक भी थप्पड़ मारती ना, इसका स्टिकर बन के जमीन पे चिपक जाता, कीमा कोफ्ता भी ना मिलता। और फिर दोबारा फिर आ गया तू। तो ये सब झूठे मक्कार हैं, सारे के सारे हरामखोर मीडिया वाले हैं जिनका बाइकआउट करना बनता है, इन पे एफआईआर बनती है।
तो ये सारे आपका दिमाग चाइना से हटाना चाहते हैं। चाइना पूरा का पूरा अंदर घेरे जा रहा है, घेरे जा रहा है, घेरे जा रहा है, और वहां से अब कौन बात कर रहा है? जब से दस दिन से vikas dubey को पकड़ा गया, encounter करा, सब कुछ हुआ, इसका encounter हुआ, कौन विका-, कौन कह रहा है कि चाइना का हाल कहाँ है? पूछा किसी ने चाइना का हाल क्या है? किसी ने पूछा पेट्रोल के दाम क्या है? और vikas dubey के encounter करने के चक्कर में टमाटर अस्सी रुपए किलो कर दिए, महंगाई कर दी। यानी इतना बावला बनाते हैं, हमारा दिमाग हटा के चीजों को महंगा कर देते हैं।